नमस्कार मैं सद्दाम खान आर आप देख रहे हैं खबर 365 डियूज आज आपको हम दिखाना चाह रहे हैं लोहरदगा जी ले कि किसको पर्खन छेत्र के तीसिया सलहिया गाव के जंगलों में किसी अग्याद विक्ति के दवारा आज जंगल में आग लगा दिया जा रहा है इ परियावरन को हो रहा है बहारी नुकसान लोहरदगा जिले एकिस्को प्रखन शेत्र के और या सलय रानी अमबा भोडगिरवा गाउँ के आस पास के जंगलों में खुले आम आग लगा दिया जा रहा है जिससे परियावरन को काफी नुकसान हो रहा है वही जंगल में तेज हवा के कारण यह आग आसपास के छेत्रों में लगतार देजी से फैल रही है। इसी आग के चपेट में आकर कई जंगली जीव जन्तू जुलस रहे हैं। साथ ही कई परिजातियों के बड़े छोटे पेड़ पौधे भी जलकर बरबाद हो रहें। वही जंगल में व्यापक प्रमानें पर आग पूरी तरह से भयावख रूपधारन कर लिया है। इसके कारण आग पर कावु पाना संभाव नहीं है। इधर वन विभाग के द्वारा अभी तक आग बुझाने के दिशा में कोई ठोस बहल नहीं की गई है। इधर भारी संख्या में ग्रामिनों का कहना है कि किसी अग्यात शरारती तत्वों के द्वारा जंगल में आग लगा दिया है। इधर आए दिन जंगलों में किसी न किसी वैक्ति के द्वारा जंगल में आग लगा देने से प्रकृती की हरियाली घट रही है। खबर 355 डियूज के लिए लोहर दगा किसको से देखे सदाम खान की खास रिपोर्ट। खोस्पाहल नहीं किया गया है। जिसके कारण से कहीं न कहीं वन विभाग की लापरवाही स्टाप तौर पर दिखाए दे रहा है। आपको बतादे कि ग्रामिक छेत्रों के गावों में वन विभाग के तवारा जाग रुक्ता फैलाने की जरूरत है ताके वन तुरक्षित रह सके। देखिए जंगल में जो अभी इतना आग लगाये जा रहे हैं। यह अभी महुआ का तो सीजन नहीं है। महले तो सोचते थे कि महुआ का सीजन था इसलिए महुआ चुनने वाला लगाता है। लेकिन अब तो महुआ का सीजन नहीं है। लेकिन अभी भी लगाया जा रहा है जो जंगल में आग इससे तो हमें लग रहा है कि कुछ असमाजिक तत्थ जो अपना स्वार्थी से जो ज जनगजनार रहते हैं, वो अपने डर से इधर उधर भागने में बिवस हो जाते हैं उसके बाद लोग हमको लगता है की जनगल में कुछ लोग घात लगा करके उधर जनवरो को मारते हैं अब इसलिए आजक़ जनगल में भाग लगाते हैं झाल